हम सब को पूरा साल आम का बेसबरी से इंतजार रहता है, जो गर्मियों के आते ही हर जगा बाजार में दिखने शुरू हो जाते हैं पर जब आम को केमिकल की मदद से पकाया जाता है तो वो पक तो जाता है पर उसमें न्यूट्रेंट्स काई गुना कम होते हैं मचे आम को क्याल्शियम कारवाइड के पैकेट्स के साथ रखा जाता है जैसे ही ये केमिकल हवा में मौजूद मौश्चर से रियाक्ट करता है तब एसिटलीन ग्यास उत्पन होती है जिसका प्रभाव आम पर एथलीन के समान ही होता है जब आम पेड़ पर ही पकता है तो वो जड़ो और मिट्टी से न्यूट्रियंट्स और मिनरल्स को अपने अंदर भर लेता है बसाले से पके आम का सेवन करने से हमार लिए गंभी स्वास्ते संबंदित समस्याएं खड़ी हो सकती है जिनमें से डिजीनेस, स्लीपीनेस, मेंटल कंफूजन और मेमरी डिस्टॉशन आम है और लंबे समय तक क्याल्शियम कारबाइड वाले फल का सेवन करने से कैंसर भी हो सकता है आम लेते समय ये देख लें कि आम पर किसी तरह के काले धब्बे ना हो जो अक्सर आर्टिफिशली पकाय आम पर होते हैं